मैं हूं dr richa shrivastava और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए होम्योपैथी की टॉप फाइव होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगी अस्थमा के केस में। साथ में अस्थमा के बारे में कुछ आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी दूंगी, जैसे कि ये क्या होता है, इसके सिम्टम्स हमको क्या देखने को मिलते हैं और जो होम्योपैथिक मेडिसिन में स्पेशल और इन मेडिसिन की हेल्प से जो है बहुत सारे पेशेंट्स को अपनी इस प्रॉब्लम में आराम मिला है। अस्थमा, दमा या सांस फूलना, ये एक क्रॉनिक इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर है हमारे एयरवेज का, मीन्स कि हमारे श्वसन तंत्र की एक बीमारी है जिसमें जो है व्यक्ति की सांस फूलने लगती है, उसे चेस्ट में बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट या जकड़न महसूस होने लगती है। पेशेंट्स को इसमें कफ, खांसी भी देखने को मिलती है और खांसी में एक तरीके की स्पेशल जो है वो वीजिंग साउंड भी देखने को मिलती है, मीन्स की एक सीटी नुमा आवाज़ आपको सुनाई देगी खांसी के अंत में। खांसी, सांस फूलना मीन्स सांस तरीके प्रॉपर तरीके से ना ले पाना, ये सब सिम्टम्स क्यों आ रहे हैं? क्योंकि जो आपकी विंड पाइप है, जो आपकी श्वास नली है, वहाँ पर वो है वो नैरो हो चुकी है और नैरो होने के कारण वहाँ पे जो प्रॉपर जो है आपका ऑक्सीजन का फ्लो, आपके एयर का फ्लो नहीं हो रहा है, इसलिए ये सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। विंड पाइप में ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है रिवर्सिबल टाइप का, तो वो क्यों हो रहा है और वो नैरो क्यों होने लगी हमारी विंड पाइप, इसके बहुत से कारण हो सकते हैं। जैसे कि अगर आपको एलर्जी है कुछ चीज़ों से, जैसे कि pollen, dust, mite, fumes, grains और जो पेंट्स होते हैं, या फिर आपको मेंटल टेंशन से, डिप्रेशन से, एंजाइटी में एपिसोड आते हैं अस्थमा के, या फिर इम्प्रॉपर डाइट हैबिट है, कुछ सर्टेन फूड्स हैं जैसे कि कुछ लोगों को पीनट्स मीन्स मूंगफली से एलर्जी होती है, कैस्यू काजू से भी होने लगती है, या फिर कुछ पर्टिकुलर फूड प्रोडक्ट होते हैं उनसे भी कुछ लोगों को एलर्जी होती है, या फिर कुछ स्पाइसेस हो गए, ठंडी चीज़ें हो गई, कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम या ठंड का मौसम, ये सभी की वजह से भी अस्थमा देखने को मिल सकता है। कुछ डिसीज कंडीशन जैसे कि एलर्जिक राइनाइटिस या फिर कार्डियक डिसीज या फिर स्किन एलर्जी के डिसऑर्डर के कारण भी जो है अस्थमा लोगों को देखने को मिलता है। ये सभी बहुत सारे रीजन होते हैं जो हमारी विंड पाइप को इरिटेट करते हैं, हाइपर सेंसिटिव हो जाती है हमारी विंड पाइप और वो कॉन्ट्रैक्ट होकर नैरो हो जाती है। ये नैरो मीन सक्रिय होने के कारण वहाँ पे जो फ्लो होना चाहिए एयर का प्रॉपर तरीके से नहीं होता है, ऑब्स्ट्रक्शन या रुकावट होती है, जिसकी वजह से हमें सांस लेने में तकलीफ होती है, हमारे चेस्ट में हमें भारीपन लगता है, बहुत टाइटनेस मिलती है, कफ और बलगम भी देखने को मिल सकता है। और बहुत देर तक अगर ये एपिसोड रहता है अस्थमा का, कफ का और ब्रीदिंग का, तो जो हमें साइनोसिस मीन्स की कि नीले भी पड़ने लगते हैं हमारे जो पेरिफेरल ऑर्गन्स होते हैं, जैसे फिंगर टिप्स हो गई, फिर पैरों की और हाथों की। तो ये आपने जाने इसके सिम्टम्स और कारण अस्थमा। अब आपको बताती हूँ मैं वो फाइव होम्योपैथिक मेडिसिन कौन सी हैं जो अस्थमा के पेशेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं। उनमें जो नंबर वन है, जिसे कि हम लंग्स का टॉनिक भी कहते हैं, उस मेडिसिन का नाम है Aspidosperma का मदर टिंचर।
ये मेडिसिन लंग्स की किसी भी बीमारी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है। ये हमारे लंग्स में ब्लड सप्लाई को प्रॉपर करती है, टेम्परेरी जो ऑब्स्ट्रक्शन हुआ है उसको रिमूव करके साथ ही हमारे लंग्स को मजबूत भी करती है। ये हमारे रेस्पिरेटरी सेंटर को स्टिमुलेट करती है, जिससे कि प्रॉपर जो है ऑक्सीडेशन हो, प्रॉपर ऑक्सीजन मिल सके लंग्स को। ये मेडिसिन कार्डियक अस्थमा के केस में भी बहुत अच्छा इसका रोल है। मीन्स कि अगर आपको कार्डियक डिसीज के कारण अस्थमा है तो ये मेडिसिन और अच्छा वर्क करती है। अगर आप में अस्थमा के बहुत सीवियर सिम्टम्स भी हैं तो भी आप इस मेडिसिन को ज़रूर लेकर देखें। इस मेडिसिन को अब लेना कैसे है? अगर आप में सीवियर सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं और आपका बहुत क्रॉनिक केस है तो आपको एटलीस्ट ट्वेंटी ड्रॉप इस मदर टिंचर की लेनी है आधे कप गुनगुने पानी में दिन में तीन बार। माइल्ड केसेस में आप इसकी टेन ड्रॉप ले सकते हैं आधे कप गुनगुने पानी में, मीन्स दस बूंद आप डालिए आधे कप पानी, मीन्स पच्चीस से तीस एम एल जो पानी है उसमें दस बूंद इसकी डालकर आप इसको दिन में तीन बार लें। और माइल्ड सिम्टम में आप इसकी दस बूंद लें आधे कप गुनगुने पानी में दिन में तीन बार। सेकेंड मेडिसिन है ब्लाटा ओरिएंटेलिस का मदर टिंचर। ये मेडिसिन भी होम्योपैथी में बहुत अच्छा वर्क करती है अस्थमा के केस में। जैसे कि एस्पिडोस्पर्मा का कार्डियक डिसीज के साथ अस्थमा में बहुत अच्छा रोल था, तो इस मेडिसिन का रोल बहुत अच्छा है अगर आपको अस्थमा के साथ ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम भी है तो। कफ की प्रॉब्लम है, सांस लेने में तकलीफ है, थाइसिस की प्रॉब्लम है, मीन्स अस्थमा के जो ओवरऑल सिम्टम्स हैं वो आपको मिल रहे हैं, तो आप ब्लाटा ओरिएंटेलिस का मदर टिंचर लें। इसकी भी आपको बीस बूंद कम से कम आधे कप गुनगुने पानी में लेनी है और इसे भी आपको दिन में तीन बार लेना है, सुबह, दोपहर, रात। हमारी थर्ड वंडरफुल मेडिसिन है पोथास थर्टी। ये मेडिसिन बहुत अच्छी है उस केस में जब आपको एलर्जी हुई हो, किसके कारण? डस्ट के कारण, मीन्स की धूल मिट्टी में आप बाहर गए और आपको छींकें आनी स्टार्ट हो गई, एलर्जी, आपकी एलर्जी क्रोनिक होकर अस्थमा में कन्वर्ट हो गई है, मीन्स अब आपको अस्थमा हो गया है बाहर के डस्ट पार्टिकल से, फ्यूम से, पॉलन से, तो पोथास थर्टी मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। इसकी आपको तीन से चार बूंद डायरेक्ट अपनी टंग पर डोज लेनी है और दिन में तीन से चार बार आपको ये लेना है। अगर आपको अस्थमा तक नहीं भी पहुंची है कंडीशन, सिर्फ एलर्जी है धूल मिट्टी में जाने से, तो भी आप पोथास थर्टी मेडिसिन यूज कर सकते हैं सेम डोज में। हमारी फोर्थ मेडिसिन है नेट्रामार्स थर्टी और ये मेडिसिन का बहुत अच्छा रोल होता है बच्चों में। सात साल सेवन ईयर के ऊपर के बच्चों अगर अस्थमा से ग्रसित हैं, उनमें इतनी छोटी एज में अस्थमा की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, तो आप नेट्रामार्स थर्टी मेडिसिन यूज करें तो बच्चों का जो अस्थमा है वो बहुत जल्दी कंट्रोल हो जाएगा, नहीं आगे चलकर किसी भी स्टेरॉइड या फिर अदर ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा जो माइनर्स अस्थमा होता है, मीन्स जो कोल माइंस में या अंडरग्राउंड जो वर्क करते हैं खदानों वगैरह में, कोल माइंस में, तो उन लोगों में अगर अस्थमा हो रहा है तो वहाँ पर भी नेट्रामार्स थर्टी बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। में पेशेंट को ऐसा भी फील हो सकता है कि उसके जो लंग्स है उसमें बहुत ज़्यादा धुआं भर गया है, बहुत ज़्यादा उसको कंजेशन फील होगा, चेस्ट पे बहुत ज़्यादा भारीपन और हैवीनेस भी महसूस होगी। मार्स थर्टी मेडिसिन को आपको दिन में चार बार लेना है, दो से तीन बूंद डायरेक्ट अपनी टंग पर, और बच्चों के लिए आप इसकी दो बूंद लें दिन में तीन बार, वो भी जीभ पर।
अब चलते हैं हमारी फिफ्थ मेडिसिन की तरफ जो है एंटीम टार्ट थर्टी। रोल वहाँ बहुत अच्छा है जहाँ जो पेशेंट है बहुत नमी वाली जगह में रहता है, मीन्स सनलाइट कम आती है और बहुत डैम्पनेस है वहाँ पे, नमी जैसी जो होती है वहाँ अगर उनको रहते रहते अस्थमा की प्रॉब्लम हो गई है तो एंटीम टार्ट मेडिसिन का बहुत अच्छा रोल है। इसमें पेशेंट को एक रैटलिंग साउंड का कफ मिलेगा, मीन्स जो खड़खड़ करके जो आवाज़ आके जो खांसते हैं लोग, वैसा वाला कफ देखने को मिलेगा, उस तरीके की खांसी आएगी पेशेंट को। और जितना वो खांसेगा उसके कंपैरिजन में जो उसका म्यूकस है, बलगम है, वो कम निकलेगा। बार बार ऐसा लगेगा कि कफ उठ रहा है, मुझे खांसना है, एक्सपेक्टोरेंट को बाहर निकालना है, लेकिन वो बहुत कम अमाउंट में निकलेगा, तो इसकी वजह से उसे बार बार खांसी उठेगी। इसके कारण पेशेंट को बहुत ज़्यादा तकलीफ और अनकम्फर्ट लगेगा। इस तरह की कंडीशन में पेशेंट को आराम लगता है अगर वो बैठता है या फिर राइट साइड लेटता है तो उसको थोड़ा सा रिलीफ लगता है अपने सिम्टम्स में। ये सभी सिम्टम्स अगर आपको लग रहे हैं अपनी बॉडी में तो आप Antim tart thirty medicine use कर सकते हैं। आपको थ्री टू फोर ड्रॉप्स लेनी डायरेक्ट अपनी टंग पे, दिन में तीन बार लें। बहुत ज़्यादा सीवियर प्रॉब्लम है तो दिन में चार से पाँच बार लें। तो ये थी five homeopathic wonderful medicine asthma के केस में। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें, जिससे आपको मेरे आगे के वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। ऑनलाइन या व्हाट्सअप कंसल्टेशन की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर चेक कर सकते हैं कि क्या प्रोसेस है। मैं आप लोगों के साथ वही मेडिसिन शेयर करती हूँ जिन पे मुझे बहुत विश्वास होता है और जिनके रिजल्ट अपनी क्लिनिक पर मैं देख चुकी रहती हूँ, तभी मैं आप तक वो मेडिसिन का वीडियो लेकर आता हूँ। इसी तरीके से अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।